बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. और आज हमारा M T H one zero four का लेक्चर नंबर सिक्स है, real number system, order and inequality. ठीक है, तो हम पहले तो रियल नंबर को देखेंगे, उसके बाद ऑर्डर एंड इनइक्वालिटी को देखेंगे। रियल नंबर तो आपको पता है, रियल नंबर जिसके अंदर सारे नंबर्स होते हैं, integers, natural number, whole number, rational number, irrational number, सारे होते हैं रियल नंबर में। ठीक है, तो रियल नंबर क्या होता है, लार्जेस्ट जो होता है सेट होता है जिसके अंदर सारे इंक्लूड होते हैं। यहाँ एग्जांपल्स कुछ मैंने मेंशन की हुई है जिसमें इंटीजर का सेट आ जाता है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों। ठीक है, नेगेटिव इधर से होते हैं ज़ीरो के और पॉजिटिव उस साइड पे, प्लस जिसके ऊपर होता है उसका मतलब कि पॉजिटिव इंटीजर, तो वो सिर्फ वन से स्टार्ट होंगे और सारे अप टू अनलिमिटेड, अगर लिमिट दी होगी तो वहाँ तक। नेचुरल नंबर जो होता है वन से स्टार्ट होता है और होल नंबर ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं। रैशनल नंबर जो होते हैं क्यू लिखते हैं उसको, और वो पी बाई क्यू की फॉर्म में होते हैं, मतलब एन बाई एम की फॉर्म कर दें, कोई भी कहते हैं, मतलब डिवीजन की फॉर्म में होते हैं। ठीक है, जो डिवाइड हो जाए तो उनका आंसर स्टॉप हो जाए या तो जो है एक एक दो उसके बाद हो जाए। इरेशनल जो होता है वो होते हैं जो जो कि एक तो उनका कोई वो नहीं होता, स्टॉप नहीं होता। ठीक है, इरेशनल उसको कहते हैं। जैसे यहाँ पे पाए है थ्री पॉइंट वन फोर है, इसको जो है ट्वेंटी टू बाई सेवन कहते हैं, लेकिन वो भी ट्वेंटी टू बाई सेवन नहीं होता, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती। ठीक है, under root two, under root three, ये सारे इरेशनल हैं। ये मैंने बहुत दफ़ा पढ़ाए हुए हैं और ये बहुत कॉमन है, बचपन से ही पढ़ते आए हैं, तो इसको इतनी डिटेल समझाने की कोई ज़रूरत है नहीं है सच, लेकिन मैंने यहाँ जो है एग्जांपल मेंशन कर दिया। आगे हम रियल नंबर को देखते हैं कि उसको रियल लाइन पे कैसे हम जो है वो करते हैं। ठीक है, अगर आपके पास रियल नंबर लाइन तो आपको पता है कि एक सीधी लाइन होती है, बीच में ज़ीरो होता है, एक साइड पे पॉजिटिव नंबर, दूसरी साइड पे नेगेटिव नंबर होते हैं। और अगर हमें कोई नंबर दिया हो, जैसे 1.5 पहले मैंने एग्जांपल लिखी है, तो आपको कहा हो कि ये रियल नंबर पे कहाँ है लाइन पे, तो आपको सिंपल सा पता चलेगा वन और उसका मिड पॉइंट जो होता है वो 1.5 होगा। ठीक है, यहाँ पे ज़रा आगे पीछे हो गया, बस मिड पॉइंट आपको पता है वन, फिर 1.5 होगा, फिर टू होगा। ठीक है, तो इसी तरह अगर दूसरी एग्जांपल देखिए एट बाई थ्री यहाँ पे मैंने मेंशन किया है। अब इस तरह तो आप इसको पहले डिवाइड करेंगे, ठीक है, एट करेंगे और थ्री, आप वो ज़रा आपको कन्फ्यूजन लगेगा, तो आपने इसकी डिवीजन करनी है, एट बड़ा अंदर ऊपर वाला और थ्री बाय थ्री टू ज़ार सिक्स, टू रह गया। अब ये मैंने इस तरह सर्कल क्यों बनाया आपकी आसानी के लिए कि ये साइड पे जो नंबर होता है ये ऊपर वाला होता है, इधर साइड पे आ गया, ये साइड वाला नंबर नीचे होता है, यहाँ पे देखिए ये नीचे है और ये इधर नीचे वाला जो होता है वो ऊपर चला जाता है। ठीक है, ये इस तरह इसकी फॉर्म में करने के लिए। अब आपको नंबर लाइन पे कैसे करना है, यहाँ पे दोबारा से एग्जांपल लगा देती हूँ मैं। ज़ीरो से स्टार्ट करें तो ये ज़ीरो कर दें फॉर एग्जांपल, वन है, ये टू है। ठीक है, आपने ये जो ये वाला टू है ना, इसका मतलब है कि ये वैल्यू जो होगी टू के बाद होगी, ठीक है? यहाँ पे कहीं टू के बाद होगा, ये जो आपके पास एट बाई थ्री का वो पॉइंट होगा, तो ये टू के बाद होगा कहीं पे। और कितने पार्ट्स में, ये नीचे वाला जो वैल्यू है इसका मतलब है कि इतने पार्ट्स में आपने इसको डिवाइड करना है, थ्री पार्ट्स में। तो थ्री पार्ट्स के लिए हमने दो लाइनें लगानी होती है, ये एक पार्ट हो गया, ये दूसरा पार्ट और ये तीसरा पार्ट। ये नहीं कि थ्री थ्री लाइन्स लगाएं, थ्री लाइन्स होंगी तो फोर पार्ट्स बन जाएंगे, इसलिए हमने टू लाइन्स लगाई कि ये थ्री पार्ट्स हो जाएं, एक पार्ट, दो पार्ट और तीन पार्ट। और ये टू जो है ये आपको बताता है कि ये पहले यहाँ पे ये देखिए टू पार्ट्स है ना, तो ये क्या होगा, वन बाई थ्री होगा ना, फिर ये क्या होगा, टू बाई थ्री। तो ये पॉइंट जो होगा हमारे पास एट बाई थ्री का आता है, ठीक है। यहाँ मैंने टू बाई थ्री इसलिए लिखा है कि ये पहले वन बाई थ्री होगा, फिर टू बाई थ्री, फिर थ्री बाई थ्री, फिर फोर बाई थ्री, इस तरह हमारे पॉइंट जाते हैं। तो इसलिए ये वाला पॉइंट होगा, ये यहाँ पर जो है ये नंबर जो है आएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए हमारे पास डेसिमल जो है एक्सपेंशन भी होती है real number की, ठीक है। real number को अगर डेसिमल फॉर्म में हो तो वो कैसे करते हैं, तो डेसिमल आपको लिखा हुआ है, decimal expression operational number will either stop और will be have pattern that repeat. Stop मतलब जैसे कि थ्री बाई फोर है, इसको स्टॉप हो गया, ठीक है, ये स्टॉप हो गया, समझ आ गई। ये दूसरा पैटर्न है जो रिपीट हो रहा है, five four five four five four, हमें नहीं पता कहाँ जाके स्टॉप होगा, तो ये रिपीटिंग पैटर्न होता है, ठीक है। अब इसको अगर हमने नंबर लाइन पे लगाना है तो पॉइंट वाले डेसिमल नंबर को नंबर लाइन पे लगाना है तो आपने पहले जीरो लिखा, इस साइड पे नेगेटिव, इस साइड पे पॉजिटिव। जीरो पॉइंट फाइव है तो पॉइंट फाइव आगे जाना है, फिर वन आएगा ना, फिर यहाँ पे वन पॉइंट फाइव होगा, फिर टू पॉइंट फाइव बीच में होगा, इसी तरह पॉइंट वाले आते हैं। इसी तरह अगर नेगेटिव करें तो नेगेटिव में यहाँ पे हमारे पास देखिए पहले तो यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव होगा, माइनस जीरो पॉइंट फाइव, फिर इधर माइनस वन पॉइंट फाइव, फिर इधर माइनस टू पॉइंट फाइव, फिर इसके बाद बीच में माइनस थ्री पॉइंट फाइव, फिर फोर आएगा, है ना। तो इस तरह ये नंबर लाइन पर जो है डेसिमल आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो आता है order and inequality. Order relation देखना है हमने, किसी दो भी होते हैं ना अल्फ़ाबेट्स, सॉरी एलिमेंट्स, उनका ऑर्डर देखना है। We say A is less than B, अगर हम ए कहेंगे लेस देन बी है या A is greater than B, उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। अगर लेस है तो मतलब जिसकी तरफ ये वाला है ना मुंह खुला हुआ है, फॉर ये मुंह फॉर एग्जांपल आप बताएं कि ऐसे मुंह खुला हुआ है और जिसकी तरफ खुला होता है वो बड़, बड़ा होता है, ये बी की तरफ है तो बी बड़ा है, ए छोटा। अगर ऐसे हो और ए की तरफ खुला हो तो मतलब ए बड़ा है और बी छोटा है, तो ये इस तरह रिप्रेजेंट होते हैं। अब ये हमें क्या कहते हैं कि real number लाइन पर ए बी बी बड़ा है ए से तब जब बी और ए दोनों क्या हो, पॉजिटिव हो। पॉजिटिव से मतलब अब देखिए यहाँ पर क्या है, हमने फॉर एग्जांपल टू लिखा है, ये फाइव। पॉजिटिव क्यों कह रहे हैं, क्योंकि sorry B minus A positive हो, बी क्या है हमारे पास फाइव है और माइनस ए हमारे पास पॉजिटिव हो, ये भी पॉजिटिव नंबर हो और टू भी पॉजिटिव, तो देखिए टू की साइड पे ही जाए ना तो ए छोटा होगा बी से, क्योंकि यहाँ पे टू है फिर फाइव उधर जा रहा है ना, इस साइड पे जाएँ तो हमारे पास यहाँ पे माइनस टू फिर माइनस फाइव आता है तो यहाँ पे तो टू छोटा है, माइनस वाले नंबर में हमेशा छोटा नंबर बड़ा होता है, यहाँ पे टू बड़ा है और माइनस फाइव उससे छोटा है, इधर जितना जाते जाएंगे छोटा आता जाएगा। तो हमें इसलिए कहा गया है कि पॉजिटिव हो तब ही जो है ए बी बड़ा होगा ए से, बी बड़ा है ना, बी फाइव है और ए क्या है टू है, तो तभी पॉजिटिव जब होगा तभी, नेगेटिव हुआ तो फिर हमारे पास क्या होगा, ए बड़ा होगा बी से, इसको हम ए कह देंगे और इसको बी कह देंगे, तो ए बड़ा होगा बी से, क्योंकि नेगेटिव में जितनी बड़ी नंबर जाते जाए ना फाइव सिक्स सेवन, तो उतना वो छोटा होता जाएगा, सही है। नेक्स्ट देखिए प्रॉपर्टीज़ हैं हमारे पास of positive real number. Real number की कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं यहाँ पे देखें तो मेंशन है if A and B are positive then A plus B and A multiply B are positive. अब ये आपको प्रॉपर्टीज़ तो ऐसे बताई गई हैं, लेकिन ये आती पेपर में नहीं है, यूजुअली एग्जांपल्स आई होती हैं उनको करना होता है। तो आपके पास अब देखें ए और बी तब अगर पॉजिटिव होंगे तब ही जो है उनका वो होगा पॉजिटिव आएगा। जैसे कि थ्री प्लस टू कह दें फाइव, तो ये भी पॉजिटिव नंबर है ना, कोई माइनस टू तो नहीं आया ना। इसी तरह थ्री मल्टीप्लाई फाइव कर दें, थ्री फाइव ज़र फिफ्टीन, ये भी पॉजिटिव ही आया, तो मतलब दो पॉजिटिव नंबर मल्टीप्लाई होंगे या प्लस होंगे तो पॉजिटिव ही आएगा। इसी तरह for any, any real number a, इधर ए is positive तो ए या तो ज़ीरो आएगा या तो ए पॉजिटिव, मतलब A is equal to positive number, A कहते हैं for example positive number plus A कहते हैं, या A is equal to zero answer आएगा, या माइनस ए जो होगा वो भी पॉजिटिव। अब एग्जांपल मैंने यहाँ कराई है कि आपको समझ आए, A is equal to two for example, तो ये तो देखने से ही पता है कि ये पॉजिटिव है। ए अगर हम माइनस लें, नेगेटिव ए के साथ नंबर लें, तो उसके साथ ए का क्या होगा कि ये ए का माइनस मतलब माइनस अगर नेगेटिव ए है ना तो नेगेटिव, ये नेगेटिव और ए की वैल्यू माइनस टू है तो माइनस टू लगाई, माइनस माइनस दोनों प्लस हो गए तो टू ही आया, ठीक है। मतलब कोई भी नेगेटिव नंबर अगर नेगेटिव ए के साथ मल्टीप्लाई होगा या तो वो क्या हो जाएगा, वो पॉजिटिव हो जाएगा, और ए अगर या तो ज़ीरो होगा, तीन बातें हैं, या पॉजिटिव या नेगेटिव या ज़ीरो, तो नेगेटिव होगा तब भी वो पॉजिटिव ही होगा, ये इसकी प्रॉपर्टी है। फिर नेक्स्ट हमारे पास आता है इनइक्वालिटी। इक्वालिटी तो आपको पता ही है ना, इक्वालिटी किसे कहते हैं, इक्वल, कोई भी चीज़ ये A is equal to B, तो मतलब ये ए बी के इक्वल कब होगा कि ए भी टू हो बी भी टू हो, ए भी थ्री हो बी भी थ्री हो, तभी इक्वल होगा ना, ठीक है। तो ये इसको कहते हैं इक्वालिटी। अब इनइक्वालिटी है हमारे पास जबकि एक बड़ा हो दूसरे से, तो हमारे पास अगर तो ए छोटा है बी बड़ा है, फॉर एग्जांपल यहाँ टू है और फाइव है, तो यहाँ पे बी बड़ा है ए छोटा, ये भी हो सकता है। हमारे पास ऐसे भी हो सकता है ए और greater and then equal to B, ऐसे भी हो सकता है कि ए हमारे पास और बी जो है बड़ा भी हो और इक्वल भी हो, जैसे कि ये थ्री और थ्री कर लें, greater and equal to B कर दें थ्री, तो ये ग्रेटर भी है और इक्वल भी इस तरह कह सकते हैं। अगर दूसरी तरफ करें तो तब भी यही मतलब, मतलब होता है। और ए बड़ा हो सकता है बी से, बी ए बड़ा और इक्वल भी हो सकता है, इन सबको इक्वल inequalities कहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये इक्वल इसमें कुछ भी नहीं है।
अच्छा ए बड़ा है बी से या बी बड़ा है ए, ये स्ट्रिक्टली इनइक्वालिटी होगी। क्यों? क्योंकि इसमें इक्वल नहीं है, इक्वल का साइन नहीं है। इक्वल होगा तो वो इन इनइक्वालिटी आ जाती है, लेकिन स्ट्रिक्टली इनइक्वालिटी वो होगी जिसमें बिल्कुल इक्वालिटी नहीं है, ठीक है। एग्जाम्पल्स में यहाँ पे एग्जाम्पल्स में आपको समझ आ जाएगी। देखिए अब यहाँ पे बी बड़ा है ए से, अब माइनस सिक्स से छोटा है माइनस थ्री से। मैंने आपको कहा था, आप कहेंगे नहीं थ्री तो बड़ा है, सिक्स सिक्स बड़ा होता है, तो यहाँ पे वो क्यों? क्योंकि नेगेटिव नंबर हमेशा जितना छोटा होगा वो बड़ा होगा, वो बड़ा वाला नंबर छोटा होता है। रियल लाइन आपने देखी है ना, रियल लाइन पे पहले वन आता है, फिर टू आता है, फिर थ्री, तो ये छोटे होते जा रहे होते हैं जितना फोर फाइव सिक्स, तो ये देखिए ये सिक्स छोटा है ना थ्री से, इसलिए ये नेगेटिव नंबर में जो है छोटा वाला नंबर जो होता है वो बड़ा होता है, सही है, एज कंपेयर टू बड़े के। फोर इक्वल भी है और ग्रेटर, वही बात ऊपर जो आगे इक्वल और ग्रेटर की, ये देखिए अभी एक ही मतलब है, इस तरफ मुँह खोलें या उस तरफ। फाइव बड़ा है माइनस एट से, पता है नेगेटिव नंबर छोटा होता है, चाहे जितना भी बड़ा हो लेकिन नेगेटिव है तो वो छोटा होगा पॉजिटिव से। इसी तरह सिक्स बड़ा है और ग्रेटर है जीरो से, बड़ा है सिक्स और इक्वल भी इसलिए क्योंकि जीरो इसमें इंक्लूड हो सकता है। माइनस सेवन बड़ा है और जीरो, अब माइनस सेवन पता है ना नेगेटिव के इस साइड पे है, बीच में इधर जीरो आता है और उधर पॉजिटिव आते हैं, तो जीरो क्या है, बड़ा है ना नेगेटिव से, और यहाँ पे पॉजिटिव से छोटा है, तो इसलिए इसकी मतलब कि माइनस से जीरो बड़ा होता है, माइनस वाले नंबर से। दूसरी बात यहाँ पे है, ए बड़ा होता है जीरो से तो क्या होगा, ए पॉजिटिव होगा। ए बड़ा होगा ना तो ए अगर इस साइड पे है तो ए क्या है, ए बड़ा होगा ना, और ए अगर इस साइड पे है तो ये जीरो से छोटा होगा। ये देखिए यहाँ पे जीरो करें, यहाँ पे इसका ये जीरो से बड़ा है, और अगर जीरो बड़ा है तो मतलब ए क्या है, नेगेटिव कोई नंबर है। दूसरा देखिए यहाँ पर हमारे पास a is greater than sorry a is less than x is less than seven. इसका क्या मतलब है कि टू जो है छोटा है एक्स से, इसको अलग कर दिया और इस एक्स को अलग कर दिया, सेवन जो है बड़ा बड़ा है एक्स से। इन दोनों को एक साथ करके भी लिख सकते हैं और अलग अलग करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं हमारे पास inequalities की, ठीक है। इनकी एग्जांपल्स जो हैं तो मैं यहाँ पे एक दो की करवा देती हूँ, वैसे ही आपको कोई भी नंबर ले लें तो आपको आसानी से हो जाएगी। A is greater than equal to B, जैसे सॉरी ए, तो यहाँ पे इसका क्या मतलब, two is greater than equal to two, two उसके इक्वल भी है ग्रेटर भी कह सकते हैं हम, ठीक है। ये इसका एग्जांपल हो गई। A is greater than B and B is greater than A, इसका मतलब तो क्या होगा, जब बी बड़ा है ए से और यहाँ पे ए भी बड़ा है बी से, दोनों एक दूसरे से बड़े हैं, तो इसका क्या मतलब है, ए बी के इक्वल ही है ना, तभी एक दूसरे के बड़े हैं। जैसे यही टू हमने कह दिया टू, तो ये बड़ा भी है इक्वल भी, इसका क्या मतलब है कि ये टू ए भी हो सकता है और ये बी भी हो सकता है और ये बी भी हो सकता है, ये ए भी हो सकता है, वही बात हो जाती है, ठीक है। दूसरी बात है कि ए बी अगर बड़ा है ए से और बी सी बड़ा है बी से, तो इसका क्या मतलब है कि ए जो है वो भी बी सी से बड़ा होगा, ठीक है, वही बात आ जाती है।
कि वन से बड़ा है, वन छोटा है टू से, और यहाँ पे टू छोटा है फाइव से, तो इसका यही मतलब है ना कि वन जो है वो फाइव से भी छोटा है, ए सी से भी छोटा है, है ना, यही बात है। फिर नेक्स्ट है ए बड़ा है, बी बड़ा है ए से और बी इक्वल है ए के, ए इक्वल है बी के, और अच्छा ये तीन है, या तो होगा ए बी बड़ा होगा या ए बड़ा होगा या एक दूसरे के इक्वल होंगे, ये तीनों चीज़ें होल्ड करेगी इस प्रॉपर्टी में, ठीक है। ऐसे ही होता है ना, या तो एक वैल्यू बड़ी होती है या तो एक वैल्यू छोटी होती है, या तो एक दोनों एक दूसरे के इक्वल होते हैं। इक्वल होने का मतलब ये भी है कि ग्रेटर एंड इक्वल हम कर दें ए को बी से या बी को ए से कर दें, यही मतलब इसका भी है इक्वल होने का। इन दोनों का मतलब यही है कि ए बी के इक्वल है, इस तीनों चीज़ों का ये मतलब है, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें एक्सिस्ट करेंगी। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है ए बी जो है बड़ा है ए से और इक्वल भी है, एंड ए बड़ा है, अच्छा अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे वन है और यहाँ पे टू है, सही है, टू बड़ा है और ये छोटा है, तो इसका मतलब है कि अगर ए के साथ वन के साथ हम कोई भी नंबर ऐड कर लें टू, तो वो छोटा ही रहेगा। टू के साथ अगर कोई नंबर सी जो है हमने टू ऐड कर दिया, टू टू फोर हो गए और ये वन और टू थ्री हो गए, तो यही मतलब है ना कि मतलब कोई भी अगर एक्स्ट्रा सी नंबर कोई भी ऐड कर ले ए या बी के साथ, वो ही होल्ड करेगा, ए हमेशा छोटा ही रहेगा बी से, क्योंकि सी जो है कोई भी नंबर ऐड हो रहा है तो दोनों के साथ ही ऐड हो रहा है। इसके अलावा एक और प्रॉपर्टी है कि ए सी और बी सी, मतलब बी सी बड़ा है ए सी व्हेन, तब जब सी बड़ा हो ज़ीरो से, सी बड़ा होने का मतलब सी पॉजिटिव है यहाँ पे, तब ही जो है बी सी बड़ा होगा, ठीक है। बट अगर हमारे पास ए सी तब बड़ा होगा बी सी से जब ज़ीरो बड़ा होगा और सी नेगेटिव होगा, वही बात आ जाती है ना, नेगेटिव नंबर छोटा होता है ना, तो इसका मतलब यही है नेगेटिव। अगर यही चीज़ देखें, अब यहाँ पे थ्री बड़ा है, यही चीज़ मैं यही समझाती हूँ, ये ए बी और ए सी वाली चीज़ जो है, अब यहाँ पे थ्री फोर बड़ा है ना, क्यों? क्योंकि ये जो है इसमें सी जो है पॉजिटिव था, लेकिन अगर सी नेगेटिव होता, ये माइनस टू होता, तो हमारे पास इधर भी माइनस आ जाता, इधर भी माइनस, तो फिर चेंज हो जाती प्रॉपर्टी, माइनस थ्री बड़ा हो जाता माइनस फोर से, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव नंबर जितना छोटा हो वो बड़ा होता है। तो ये ही बात है, अगर सी पॉजिटिव होगा, सॉरी ज़ीरो बड़ा होगा तो वो जो है हमारे पास ए सी बड़ा होगा, और अगर ज़ीरो जो है नेगेटिव, सॉरी सी नेगेटिव होगा तो हमारे पास बी सी बड़ा होगा। होप सो समझ आई होगी, प्रॉपर्टीज़ हैं, एग्जांपल्स होंगी ना तो समझ आएंगी। ये अभी आप प्रॉपर्टीज़ सिर्फ देख लें, नेक्स्ट लेक्चर में या आगे जो हम पढ़ेंगे तो प्रॉपर्टीज़ यूज़ होंगी, मतलब एग्जांपल्स आपके पास आई होंगी तो आप लोग उसके हिसाब पे बता देंगे, नंबर से देख के आपको समझ आ जाएगी कि ये बड़ा है, ये दूसरा वाला बड़ा है। इसमें इतना कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि ये बड़ा है ये, बस आप ये देखें कि जिसकी तरफ मुँह खुला हुआ है वो चीज़ बड़ी है और जिसकी तरफ नहीं खुला वो जो है छोटी है। दूसरा ये कि नेगेटिव नंबर जितने छोटे होते होंगे, मतलब वन टू थ्री, तो उतने जो है जितना बड़ा बड़े की तरफ जाते जाएंगे वो छोटे होते जाएंगे, और पॉजिटिव नंबर बड़े की तरफ जाते जाएंगे तो वो बड़ा होता जाएगा। सही है, ये दो तीन चीज़ें हैं इस लेक्चर में, और कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये आपने याद रखना है कि नेगेटिव नंबर जो है कब बड़ा होता है और पॉजिटिव नंबर कब होता है। सही है, उम्मीद है समझ आई होगी, फिर भी ना आई हो तो एज यूजुअल कमेंट करें, मैं जवाब ज़रूर दूंगी। तब तक इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।